हाय, मैं हूं अपूर्व शेठ और मैं स्वागत करता हूं आपका the right choices with oracles of Dalal Street के एक और नए एपिसोड। पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे Umesh Mehta जी से। हमने इनकी investing की जर्नी के बारे में बात की थी। आज के एपिसोड में हम इनसे जानेंगे कि कैसे रिटेल इन्वेस्टर्स मार्केट में euphoria आइडेंटिफाई कर सकते हैं और मार्केट टॉप्स पे ट्रैप होने से बच सकते हैं। तो आज का एपिसोड काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्वागत करते हैं Umesh Mehta जी का। Umesh ji, welcome to the show, please to have you on this show.
Hello, thank you.
तो अभी जो आगे मैं समझता हूं कि 2008 जैसी सिचुएशन तो आएगी, कभी मार्केट गोज थ्रू साइकिल्स, तो मार्केट में आगे भी टॉप बनेंगे। तो बेस्ड ऑन योर एनालिसिस, आपने 2001 का भी टॉप देखा, 2008 का भी टॉप देखा और अभी प्रोबेबली आगे चल के जब भी मार्केट टॉप आउट होगा तो आई एम श्योर कि उस वक्त जो सिनेरियोज थे या जो भी कुछ फैक्टर्स होंगे वो ही या उसके कुछ एक अलग वेरिएशन में वापस से ये फैक्टर आएंगे। तो ये जो मार्केट में euphoria बनता है stocks में और पर्टिकुलर सेक्टर में या ओवरऑल मार्केट में, तो ये euphoria को कैसे आइडेंटिफाई करना चाहिए? अब मेरे ध्यान में जब मेरी खुद की स्टडी में मैं ये एक देखता हूँ कि जैसे आपने रिलायंस पावर का आईपीओ के बारे में बताया, तो नॉर्मली क्या होता है कि जब बुल मार्केट होता है तो बहुत सारे डीमैट अकाउंट खुलते हैं और एक बड़ा आईपीओ जब आता है तब that is probably a sign of topping out. तो 2008 में वो रिलायंस पावर था, 2010 में कोल इंडिया का दस बारह हज़ार करोड़ का आईपीओ आया था। तो all these major IPOs lead to a correction. तो ऐसे आपकी क्या ये स्टडी है या आप क्या, आपके इतने पूरे एक्सपीरियंस में से आपको क्या पता चला है कि euphoria कैसे आइडेंटिफाई करते हैं?
काफ़ी अच्छा सवाल है। Euphoria आइडेंटिफाई करने का एक रास्ता नहीं है, मल्टीपल रास्ता है। जैसे कुछ आपने बताया कि जब ज़्यादा आईपीओ आ जाते हैं मार्केट में, आईपीओ कब आएंगे? जब पब्लिक का मूड, माहौल, सेंटीमेंट अच्छा होगा तभी वो आईपीओ लेके आते हैं।
पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा होगा
और काफ़ी ज़्यादा आईपीओ आते हैं मतलब लिक्विडिटी सक हो जाती है मार्केट से, तभी मार्केट में आता है।
मार्केट में।
तो ये एक, एक फैक्टर है। दूसरा, मार्केट में टर्नओवर मतलब स्पेक्यूलेटर या trading मेंटालिटी मार्केट में जब आप कैसे उसको मेजर कर सकते हो, तो ये एक मैं एक आपको एक अच्छा सा एक ऑब्जर्वेशन मैं आपको बताता हूँ। मार्केट में कंपनी का सो दो, इसमें दो पैरामीटर है। पहला, कंपनी की मार्केट कैप कितनी है compare to total market size of the of the entire Indian capital market. तो और फिर उस कंपनी का टर्नओवर कितना है साल में।
ओके,
तो फॉर एग्जांपल अगर मार्केट कैप टू परसेंट है of the total market cap, ठीक है, कोई कंपनी का, फॉर एग्जांपल एच का अपन एग्जांपल ले लेते हैं, तो एच का मार्केट कैप तकरीबन चार परसेंट है और उसका जो टर्नओवर है पूरे साल में वो सिर्फ दो टू परसेंट है, मतलब कम,
तो चार परसेंट जो है वो टोटल इंडियन stock market में जितने भी stocks है उन सब की कंपैरिजन में चार परसेंट है, बराबर?
करेक्ट।
ओके।
और उसका जो टर्नओवर है एच पे जो stock एक्सचेंज में जो टर्नओवर होता है वो टू परसेंट है, मतलब कंपनी बड़ी है और टर्नओवर इतना छोटा है,
और ये जो टर्नओवर आप बोल रहे हो वो टर्नओवर भी it is an annual turnover, right?
Annual turnover,
So annual turnover of the entire stock market vis-a-vis the particular turnover for the whole year of a stock, बराबर?
करेक्ट।
ओके,
तो ये जो, जो आप चार्ट देख सकते हो जो स्क्रीन पर, तो उसमें क्या है कि एच का चार्ट है। आप देखिए कि market cap as a percentage of total market cap, तो एच का तकरीबन पाँच छः परसेंट है, तो कंपनी बड़ी है, मगर जो उसका टर्नओवर है साल का वो डेढ़ दो परसेंट के आसपास ही of the total market turnover और registered on the stock exchange. मतलब कंपनी बड़ी है, टर्नओवर छोटा है, मतलब ट्रेडर इसमें कम है, इन्वेस्टिंग इन्वेस्टर लोग ज़्यादा है और ज़्यादा इसमें स्पेकुलेशन नहीं है।
बहुत ही छोटा है।
एक और एग्जांपल आप देखिए, येस बैंक। येस बैंक आप देखिए, कंपनी इतनी छोटी है मगर उसका टर्नओवर इतना ज़्यादा है। कंपनी तकरीबन एक percent of the total market cap है भारत में पिछले तीन चार सालों में, और उसका टर्नओवर होता था four percent five percent of the total turnover of the market on annualise basis. मतलब कंपनी छोटी है और टर्नओवर इतना ज़्यादा है। मतलब ये ये trading मेंटालिटी वाले इसमें घुसे हैं या फिर आप कुछ भी इसमें कहिए, इतना ज़्यादा टर्नओवर जब होता है, talk of the town stock है, हो सकता है कभी इतना सारा वॉल्यूम हो रहा है तो हो सकता है मैनेजमेंट का भी इसमें हाथ हो और पब्लिक भी पार्टिसिपेट कर रही है, तो ये सब trading वाले भले stock हो सकते हैं, पर इन्वेस्टमेंट वाले बिल्कुल भी stock ये नहीं हो सकते। इन्वेस्टमेंट वाले stock कौन से, मार्केट कैप बड़ी है और उसका टर्नओवर कम है, तो एच यू एल है, नेस्ले है, ऐसी कई सारी कंपनियां हैं। आप देखिए मार्केट कैप है मगर मार्केट कैप के अनुसार वॉल्यूम, trading वॉल्यूम उनका नहीं होता है। और उसके अपोजिट
तो ये जो बड़े टिकट साइज वाले stocks है जैसे कि नेस्ले या एमआरएफ या जितने भी बड़े चार या पांच आंकड़े वाले stocks है, मैं समझता हूँ कि उनमें जो टर्नओवर है वो शायद कम रहेगा, तो probably these would be good quality stocks and उसमें trading बहुत ही कम होगी।
नहीं, आपकी बात, आप ये एब्सोल्यूट करेक्ट है कि जब भी साइज मार्केट कैप अगर बड़ी है, बड़ी कंपनी को ऑब्वियसली कंपनी अच्छी होनी चाहिए, और अगर टर्नओवर, trading turnover कम है stock एक्सचेंज में, तो ये एक राम एक एक काफ़ी अच्छा नुस्खा है आपको अच्छे इन्वेस्टमेंट stock आइडेंटिफाई करने के। और आप cyclical stocks भी ऐसे आइडेंटिफाई कर सकते हो। cyclical तो आपको पता है कि साइकिल ऊपर नीचे होती रहती है, तो आप कोई भी आप stock देख लो, for example State Bank, State Bank में तेरह चौदह में आप देखिए मार्केट कैप से ज़्यादा stock में टर्नओवर होता था, और जब जब इन्वेस्टिंग का जब जब stock प्राइस नीचे था तभी तब जो टर्नओवर था वो कम था और मार्केट कैप ज़्यादा थी। तो ये जो मार्केट कैप और ये जो रेशियो है टर्नओवर का, ये अगर ऊपर नीचे होता है तो ये भी एक बहुत बड़ा इंडिकेटर है। अगर टर्नओवर ज़्यादा है मार्केट कैप से तो ये एक इंडिकेटर है कि मार्केट अब stock प्राइस में काफ़ी ज़्यादा एक्शन है, ट्रेडर लोग हैं और this is a talk of the town. इसलिए आपको इससे from trading point of view आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि आपको पैसा नहीं बनेगा, पैसा बनेगा, मगर आपको ट्रेल करना है, स्टॉप लॉसेज आपको जैसे जब तक मूवमेंट चल रहा है तब तक आपको उसमें राइड करना है। और जैसे ही अगर आपको investing इन्वेस्टमेंट करना है तो इन्वेस्टमेंट में आपको देखना है कि कौन जो मार्केट कैप है और कौन सा stock जो टर्नओवर है वो उसका काफ़ी कम हो चुका है, जो लोग अभी अनटचेबल है या stock लोग लोग उसे हाथ नहीं लगाते, शायद लोग भूल गए हैं। तो आप रिलायंस में भी आप देखिए, रिलायंस में पिछले चार साल में, अभी एक डेढ़ साल से तो काफ़ी अच्छी तेज़ी है, मगर उसके पहले जो चार साल था जब रिलायंस ने कुछ भी नहीं किया है, उसमें मार्केट कैप से कई कई परसेंट कम ट्रेड टर्नओवर होता था और अभी टर्नओवर काफी बढ़ गया है। तो ये एक बहुत ही सटीक टूल है आपको आइडेंटिफाई करने का। तो ये एमआरएफ या इस प्रकार के stock आइडेंटिफाई, इन्वेस्टमेंट क्वालिटी के stock आइडेंटिफाई करने का ये बहुत ही अच्छा तरीका है। आप टर्नओवर उस stock का आइडेंटिफाई कर लीजिए एनुअल बेसिस पे स्टॉक एक्सचेंज में कितना है as a percentage of total turnover, और फिर आप उस कंपनी की मार्केट कैप देख लीजिए as a total market cap of Indian all companies. तो ये रेशियो अगर मार्केट कैप ज़्यादा है, पाँच छः परसेंट है और टर्नओवर अगर एक दो परसेंट है, तो ये अच्छा stock है, इन्वेस्टमेंट कैटेगरी stock है, एच यू एल जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिखाया। और अगर मार्केट कैप कम है और टर्नओवर काफ़ी ज़्यादा है, एच येस बैंक एग्जांपल मैंने आपको बोला पाँच छः परसेंट टर्नओवर और मार्केट कैप है आधा परसेंट एक परसेंट, तो आप समझिए अपनी औकात से ज़्यादा मार्केट में जब टर्नओवर होता है stock का तो वो trading stock होता है। और आपको trading के लिहाज से देखना चाहिए, क्योंकि आपको आपको कब बेचना है वो भी आपको ध्यान रखना चाहिए।
हम्म
ऐसा नहीं कि बाय एंड होल्ड stock करके रख दूं, तो वो
तो दिस इज एन इंडिकेशन कि अगर टर्नओवर बहुत ही ज़्यादा है कंपेयर टू मार्केट कैप तो it is changing hands, the stock is changing hands frequently. और अगर कोई stock को होल्ड करके अपने डीमैट अकाउंट में दबा के नहीं बैठा है, मतलब कि ये सिर्फ ट्रेड करके छोड़ देने वाला है, ये खा के थूक दो टाइप का stock हो गया, बराबर?
तो आपको भी फिर उस stock में उसी प्रकार से काम करना पड़ेगा, आप उसको लेके बैठ नहीं सकते।
काम करना है,
येस बैंक फॉर एग्जाम्पल, भाई मैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, मैं लेके बैठूंगा नहीं। अगर इस प्रकार से मार्केट में उसका आ, इस हिसाब से टर्नओवर हो रहा है तो आपको भी समय अनुसार निकलना पड़ेगा। और एच यू एल में आपको पता है कि टर्नओवर ही नहीं हो रहा मार्केट में, तो आप बाय एंड होल्ड करके इस, इस प्रकार के stock में बैठ सकते हो।
बराबर।
वैसे ही cyclical stocks है, cyclical stock में भी कभी कभार आपको कब इन्वेस्ट करना और कब एग्जिट करना, तो जब टर्नओवर कम होता है एक्सचेंज में, जब लोग ध्यान नहीं देते हैं और मार्केट कैप बड़ी है और टर्नओवर उसका कम है, तब आपको इन्वेस्ट जाके करना है। और जब टर्नओवर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तभी वही है प्रिंसिपल्स कि भाई अभी आप निकल जाओ।
तो ये cyclical stocks के जैसे, cyclical stocks एग्जैक्टली होते क्या है, आप हमारे व्यूअर्स के लिए बताएंगे कि what exactly are cyclical stocks?
Cyclical stocks on a broad basis पिछले 10-15 सालों में आप देखिए, टाटा स्टील दस साल पहले टाटा स्टील हाई था 800 और लो था 150, 200 या जो भी था, और आज वापस टाटा स्टील 800 के आसपास आ गया। तो 10 साल में स्टॉक प्राइस में अगर 10 साल पहले किसी ने इन्वेस्ट किया है हाई में और आज की तारीख में उसके पास उसने रिटर्न नहीं बनाया, क्योंकि वो cyclical stock है, वो साइकिल्स में चलते हैं। जब तेजी अगर आपने गलत भाव में इन्वेस्ट कर दिया तो आपको सहन, आपको काफ़ी लंबा रुकना पड़ेगा। तो इसमें आपको टाइमिंग करना पड़ता है। टाइमिंग कैसे करोगे? तो टाइमिंग मैंने आपको बताया कि क्राउड बिहेवियर आप देखिए, क्राउड क्राउड बिहेवियर आप कैसे देखोगे? ऑन एग्रीगेट टर्नओवर आप देखोगे। टाट फॉर कोई भी एक stock है, भले स्टेट बैंक है, टाटा स्टील है, ये सब बॉटम के आसपास सबका टर्नओवर कम था कंपेयर टू मार्केट कैप, और जब भी टॉप आते हैं तभी सबका टर्नओवर बढ़ जाता है कंपेयर टू मार्केट कैप। तो ये एक बहुत बड़ा अच्छा टूल है in order to identify cyclical tops.
So cyclical stocks में एक जैसे आपने टाटा स्टील बताया, तो मैं मानता हूँ कि मेटल एक हो गया, एक जो इकोनॉमी रिलेटेड stocks हो गए, तो शायद से ऑटो सेक्टर भी इसी में साइक्लिकल एक साइकिल के थ्रू जाता है। तो ये सारे stocks में एक सिक्लिकलिटी फैक्टर आता है और तब साइकिल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए भी ये टूल काम में आ सकता है और ओवरऑल euphoria फाइंड आउट करने के लिए भी ये टूल काम में आ सकता है। तो I am sure कि ये 2001 का जो टॉप था या 2008 का जो टॉप था उसमें ये टूल ने काफ़ी कुछ हेल्प की होगी। तो can you share some of the insights, how did how did this tool help you?
Yes, दो हज़ार, दो हज़ार एक जब केतन पारेख की जो तेजी थी उसमें आप बिलीव नहीं करोगे जो नंबर्स थे हिमाचल फ्यूचरिस्टिक ग्लोबल टेली, वो मार्केट कैप तो सिर्फ आधा परसेंट थी और टर्नओवर था ten percent of total market of the total turnover, मतलब इतना ज़्यादा turnover, unbelievable.
Oh boy, unbelievable.
Satyam computer, global tele systems, Himachal futuristic, DSQ software, Pentafour, सबकी मार्केट कैप जो थी वो सिर्फ आधा परसेंट या एक परसेंट थी और टर्नओवर पाँच सात आठ आठ दस दस परसेंट वो टर्नओवर करते थे। और 2008 में भी जो रिलायंस अनिल भाई के जो शेयर्स थे वो टॉप टॉप फाइव कैटेगरी में टर्नओवर उनका था मार्केट में, और मार्केट कैप सबकी छोटी थी मगर टर्नओवर इतना ज़्यादा था, three percent, four percent, five percent. ये सब आप देखिए कि वो एक, एक पीक का या एक टॉप का एक क्लियर संकेत देते हैं कि जब इतनी हरकत हो जाती है stocks में तो आपको फिर उससे बाहर निकलना चाहिए।
So exactly ये actually this could be a very good tool to identify short selling candidates. Uh, मुझे पता है आपने काफ़ी अच्छी सीरीज़ की है, एक घंटे की एक एक वीडियो बनाया था शॉर्ट सेलिंग कैसे करते हैं उसके ऊपर, जो हमारे क्लाइंट्स को और दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था। तो उस उस पर्टिकुलर सीरीज़ में जो भी आपने कहा शॉर्ट सेलिंग में, क्या वो संक्षिप्त में आप बता सकते हैं कि अगर हमारे पास ये एक टूल हो गया और उसके साथ साथ आप शॉर्ट सेलिंग भी अगर किसी को करना है तो could this could this be combined with that and can we use it?
देखिए, ऐसा है कि ये एक में मोटा मोटी आपने आइडेंटिफाई, आपके पास आइडियाज आ गए कि भाई ये trading वाला stock है, फॉर एग्जांपल येस बैंक, इसमें टर्नओवर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, then you have to wait and watch. अगर आपके, अगर आप टेक्निकल एनालिसिस करते हो तो आप उस हिसाब से टूल्स लगाइए, आप कोई ब्रेकआउट्स जब मार्केट में लोअर ब्रेकआउट आते हैं या जो भी है मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर आप लगाइए। ये जब लगाने के बाद जब सिग्नल आते हैं तभी आपको येस बैंक में ज़्यादा कन्विक्शन है कि भाई मैं ये ट्रेड में अगर करता हूँ तो पैसा ज़्यादा बनेगा, क्योंकि मुझे ये टर्नओवर का और ये मुझे ब्रॉड स्ट्रक्चर मुझे पता है, स्टोरी पता है।
ब्रॉड स्टोरी पता है, बिग पिक्चर स्टोरी पता है,
और ऐसे तो ब्रेकडाउन मार्केट में सभी देते हैं जब मार्केट नीचे आता है तो, तो और मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर सभी stock देते हैं, मगर कौन सा ऐसा एक दो तीन या चार पांच stocks है जहां पे मुझे मैक्सिमम पैसा मिले, कन्विक्शन भी हो,
और हाई कन्विक्शन एक्चुअली इसी से आएगा, वरना तो शॉर्ट सेलिंग जब करते तो एकदम शॉर्ट सेल करने के बाद लोगों को ये डर लगने लगता है कि अभी रिकवर हो जाएगा, अभी बाउंस बैक आ जाएगा। बट ये पर्टिकुलर स्टडी अगर लोग फॉलो करें तो इसमें ये होगा कि बहुत सारे लोग ट्रैप ऑलरेडी हो गए होंगे, क्योंकि because turnover is so high, तो आई एम श्योर कि रिटेल इन्वेस्टर्स हो या जो भी वीक हैंड्स वाले इन्वेस्टर्स है वो ये stock में ट्रैप हो जाते होंगे। और अगर आप as a smart investor if you could short sell such kind of stocks तो that could probably help you make good money.
Correct. तो ये आप समझिए, अगर आपने एक चीज़ पे इतनी अच्छी स्टडी कर ली है, जैसे मैंने आपको ये टर्नओवर वाला जो मैंने आपको फंडामेंटल बताया, और फिर आप कन्विक्शन के साथ अगर आप येस बैंक में करते हो तो एक stock या दो stock ही बहुत है अच्छा पैसा बनाने के लिए। तो लोगों को क्या करना चाहिए कि एक तो उनकी strategy माइंड में क्लियर होनी चाहिए कि भाई उनको मार्केट से किस तरीके से पैसा लाना है। अब अर्जुन है तो वो धनुष बाण से ही उसने अपनी लड़ाई जीती है, भीम है तो वो गदा चला के वो लड़ाई अपनी जीतता है। तो उनका फोकस क्लियर है कि मुझे इस प्रकार से मुझे रणनीति या मुझे बैटल फील्ड में अटैक करना है, तो वो बहुत ज़रूरी है। आज प्रॉब्लम क्या है आज की तारीख में कि लोग दुनिया भर का सब जगह से ज्ञान ले लेते हैं या सीख ले सीख आते हैं, मगर वो जब तक फोकस नहीं करते मुझे ये काम ही करना है। मैं तो बोलूँ लोग लोग कोसते हैं कि भाई टेक्निकल एनालिसिस लोग लोग पैसा नहीं बनाते, मतलब टेक्निकल एनालिसिस भी अगर अच्छा है, अगर आप उसको सही मायने में देखें, आप कोई भी एक टूल देख लीजिए, फॉर एग्जांपल कोई ब्रेकआउट, तो सिर्फ और सिर्फ अगर कोई ब्रेकआउट ही अगर जो ट्रेड करता है तो from trading point of view काफ़ी अच्छा पैसा बनेगा। अगर आप investing करते हो तो investing के भी आप सिद्धांत नक्की कर लो, भले ही येस बैंक जैसे शेयर से पैसा बनता है, या मैंने जैसे आपको बताया टाटा टेली सर्विसेज और टीसीएस, टाटा टेली सर्विसेज में रिटर्न अच्छा है मगर रिस्क भी ज़्यादा है, और टीसीएस में रिस्क कम है मगर चलो रिटर्न भी थोड़ा कम है। तो आप ये समझिए कि आपको क्लैरिटी होनी चाहिए, मैं क्वालिटी में ही जाऊंगा। मैंने आपको इनिशियल जो मैंने लाइफ का जो मैंने एग्जांपल आपको बताया, जम्मू एंड कश्मीर बैंक 1500% रिटर्न, और अगर HDFC बैंक में अगर इन्वेस्ट वो टाइम पे लाइक टू लाइक पीरियड में करता था तो 700 परसेंट रिटर्न। मगर जब फोकस क्लियर है कि I want to invest with quality, भले ही रिटर्न कम हो, ये जब इन्वेस्टर के माइंड में, जहन में बैठ जाता है तभी वो अच्छा इन्वेस्टिंग कर सकता है और इससे कंपाउंडिंग रिटर्न बन सकता है। तो क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है कि अगर trading है तो trading की आपको एक फोकस होना चाहिए, strategy
एक ही चीज़ पे फोकस रखे और उसी में ज़्यादा डीप उतरते जाए तो उससे ज़्यादा आपको बेनिफिट मिल सकता है। मार्केट में आप ज़्यादा लंबे समय तक सस्टेन कर पाओगे और अगर लंबे समय तक सस्टेन किया तो इवेंचुअली पैसा भी बनेगा। तो एक हमने ये काफ़ी अच्छी स्टडी देख ली है। अब ये डेटा जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वो ये डेटा कहाँ से ला सकते हैं, कैसे ला सकते हैं ये डेटा?
ऐसे तो एक्सचेंज पे अवेलेबल है काफ़ी सारे डेटा वह एक्सचेंज प्रोवाइड करती है और उन्हें बस ट्रैक करना है सही तरीके से। तो आजकल फ्रीली डेटा भी काफ़ी अवेलेबल है।
तो इनफैक्ट अगर अगर एक्सचेंज पे डेटा अवेलेबल है तो you could share the link with us and we will put this link below our description box, in the description box, and all the retail investors can go and check the link.
या श्योर।
चलिए, तो this was an excellent session from Umesh भाई। तो हमने आज के सेशन में काफ़ी कुछ चीज़ें सीखी है। अब इस एपिसोड को आज यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन समाप्त करने से पहले हमारी एक जो हमारा एक ट्रेंड है कि we do a speed round with all our guest, तो हम आपके साथ भी कुछ रैपिड फायर सवाल पूछेंगे। तो uh, आपके सबसे फेवरेट बुक्स कौन सी है?
ऐसे stock market point of view तो reminiscence of a stock operator है, उसमें काफ़ी ज़्यादा सीखने को है from trading point of view and from investing point of view. और अदरवाइज भगवत गीता मेरी फेवरेट बुक है।
ओके, सो uh, अभी मार्केट तो सबका गुरु है ही है, बट आपके गुरु कौन है?
देखिए ऐसा है कि गुरु एक तो एक नहीं है, गुरु काफ़ी काफ़ी सारे हैं और अलग-अलग फील्ड से हैं, तभी थोड़ा-थोड़ा ज्ञान सबसे लेके आ, हम एक, एक अपने आप में एक अलग पर्सनालिटी बन सकते हैं। वैसे हंड्रेड परसेंट या इस तरीके का मेरे लाइफ में इस प्रकार का नहीं था, मगर मैंने लार्जली मेरे जो पिताजी है उनसे मैंने काफ़ी कुछ आ, सीखा है फ्रॉम। तो अगर गुरु का दर्जा देना है तो आ, मेरे पिताजी।
पिताजी को देंगे। ओके, सो आप अपने फ्री टाइम में क्या करना पसंद करते हैं?
फ्री टाइम में एक्चुअली एकांत, मतलब आ, मैं विपश्यना मेडिटेशन करता हूँ और काफ़ी बार शिविर में भी गया हूँ, तो कुछ ना करना भी कुछ करना है, तो ये है। और तो रिलैक्सिंग, रिलैक्स ओके, अपने आप में मनन चिंतन, अपने आप का खुद का खुद के साथ, तो ये आ, जब कुछ काम नहीं होता है तो ये मैं करता हूँ फ्री टाइम में।
So clean and a relax mind is good for a trader and investor, तो ये काफ़ी हेल्प करता है।
करेक्ट।
सो, चलिए एक लास्ट सवाल आपसे पूछ लेता हूँ कि आपके लाइफ का अगर आप अगर कुछ कहे कि लाइफ लेसन, तो वो लाइफ लेसन क्या रहेगा?
देखिए, लाइफ लेसन ये है कि लाइफ में कंटिन्यू आपको माइंड ओपन रखना है, कंटिन्यूस लर्निंग करना है और लर्निंग करते ये जो जर्नी है आपको मायूसी भी होगी, उदासी भी होगी, आप खुश भी रहेंगे, मगर ये सब चीज़ में आप एक बैलेंस रख कर आप अपनी लाइफ जर्नी को जीते हैं और आपके कुछ सिद्धांत जो प्रिंसिपल्स है, honesty, integrity, we all people are connected, हम सब हम सब एक एक ही ईश्वर की संतान है, आ, सब में कुछ ना कुछ आ, आ, सब अच्छे हैं, सब एक दूसरे के लिए है, तो ये आप
वासुदेव कुटुंबकम वाला जो मेन प्रिंसिपल है हमारा।
करेक्ट, हाँ, तो ये आप सिद्धांत लेके आप लाइफ में चलते हो, आप खुश रहिए, आप खुश रहते हैं हर बार, जो भी हो रहा है ठीक है, अच्छा है, और आप आगे बढ़ते जा रहे हैं आपके गोल्स और आपके आ, मिशन के जो मिशन के मिशन के पास, तो बस इसी से आप चलते जाइए, निरंतर निरंतर धीरे धीरे आगे बढ़ते जाइए और आ, किसी के साथ गलत मत कीजिए, खराब खराब भावना नहीं रखिए, तो आप इस प्रकार से जीवन निर्वाह कर सकते हैं और आपको ईश्वर भी ज्ञान प्रदान करेगा, वो विजडम देगा, तो आप मार्केट में आप जो भी काम करते हो आपको उसमें सफलता मिलेगी।
चलिए, धन्यवाद आपका इन सारी चीज़ों के लिए, आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमें आपसे आज बहुत कुछ सीखने मिला है एंड I am sure कि आगे जब कभी भी market eventually it goes through a cycle और टॉप आउट होगा ही होगा, तब जाके ये स्टडी काफ़ी काम में आएगी। तो this will be a excellent tool in the bag of retail investors के हर बार ऐसा बोलते हैं कि मार्केट टॉप आउट हो गया और हमेशा रिटेल ही ट्रैप होता है। तो आई थिंक इस बार अगर ये टूल रिटेल इन्वेस्टर्स अपने पास रखेंगे तो डेफिनेटली उनको मदद मिलेगी। So thanks a lot for your time and we hope to see you once again in this show.
Thank you.
Thank you. तो इस एपिसोड में उमेश जी से बात करके हमने जाना कि कैसे रिटेल इन्वेस्टर्स क्राउड बिहेवियर को एनालाइज कर सकते हैं। उन्होंने हमें मार्केट euphoria को आइडेंटिफाई करने के लिए क्वालिटेटिव फैक्टर्स बताए, जिसमें बड़ी मात्रा में आईपीओस का आना, कंपनीज का कैपेसिटी एक्सपेंशन में निवेश करना जैसी चीज़ें शामिल है। quantitative फैक्टर में हमने देखा कि जब stock का टर्नओवर उसके मार्केट कैप के मुकाबले बहुत ज़्यादा हो जाता है तो वो एक रेड फ्लैग होता है और जनरली उस stock में टॉप बनने का बहुत ही सटीक इंडिकेशन होता है। मैं आशा करता हूं कि आपको इस एपिसोड से काफ़ी सारे इंसाइट्स मिले होंगे। अगर आपको हमारा शो पसंद है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you.
और हाई फ्रीक्वेंसी एक्चुअली बहुत लोग कंफ्यूज करते हैं कि एल्गो मतलब हाई फ्रीक्वेंसी। सेबी ने डीएमए करके चालू खोला था।
या direct market.
DMA is direct market access. तो ऐसा नहीं है कि ये कोई एटीएम या जादू की छड़ी है।